असलाम अलेकूम मैं हूँ आमना और आप देख रहे हैं किचन वीट आमना यूट्यूब चैनल तो आज अपनी किचन में इट स्पैशन में बना रहे हैं वो चीज जिसकी रिक्वेस्ट करीबन मुझे चाट सालों से आ रही है कि आप हमें बनाना सिखा दे और वो है दूद द क्योंकि मेरे चैनल पर दूद देलारी की रहे है तो लोगों बहुत जाओ रिक्वेस्ट के किच सर्चन आप इस बार पिमाना सिखा देता तो आज हम बना रहे हैं यूपया हमनी शितनी कम क्यूशक्ता रहे हैं जा चाहिए दूद लेंगे दो लिटर समया लें लेंगे कलर थोड़ा सा बचालिए कोंट फ्लार मिक्स करने के लिए फ्लेम अन करेंगे फ्लेम हाइची देखेंगे दूद में बॉइलाने देंगे देंगे दूद में हलका हलका सब बॉयलाज गया अब इसमे हम डाल लेंगे चीनी चीनी को मिक्स करेंगे अब हमने फ्लेम को मीडियुम कर देना और इसको पकाना अगरिबन 5 मिन तक कि दूद हमारा थोड़ा सब्सक्राइब हो जाए पांच मिन हो चुकिया है दूद को हमने चमच चला चला कर पकाया अब इसमें हम समया डाल देंगे और चमज चलाइंगे और इनको भी हमने पकाना है ये थोड़ी देरबाद फूल जाएंगे साथ-साथ चमज चलाते जाएंगे हल्का-हल्का ज्याद़ तेज नहीं ये निकी विल्फूल तेज तेज चलाना है हलके-हलके हाथ से पांच मिन तक हम इसे पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे तो यह देखें समया हमारी पक चुकी है अब इसमें हम डालेंगे कॉन फ्लाइब तो यह दूज जो मैंने बचाकर रखा हुआ था इसमें मैं कॉन फ्लाइब डाल जोंगी और इसको मिक्स कर लोंगी अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा डालें और भी मिक्स करते जाएंगे फ्लेम हई रखेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अब थोड़ा से इसे गारा होनी देंगे तक रिए बन 2-3 मिट के लिए हाई फ्लेम पे तो यह देखिए यह रड़ी है फ्लिम कोफ कर देंगे तो अब इसे हम थंडा होने देंगे दूद उलाडी बनाने के लिए बाकी की चीज़ें जो हमें चाहिए है मिक्स फ्रूट कोक्टल दिया है हमने एक अदर चम चम लेंगी हम हजब जूरत जैली लेंगी हम ग्रीन वाली और रड वाली चम लेंगे हम एक कप मीठाप अपनी मर्दी के मताबिक जादा के ले सकते हैं अप सर्च करने कंडेंस मिल्क बाइ किचन वीद आमना तो आपको मिल जाएगी एक पैकेट हमने क्रीम का लिया है 200 ml वाला जो आम पैकेट होती है टाट्रा पैक वह वाली कटे में बादाम लेंगे कटे में प्रिस्ता लेंगे हम हजब जरूर तो यह चीज़े चाहिए हमें उसमें कंडेंस मिल्क डाल देंगे अगर आपको मीठा कम पसंद आए तो आप हाफ कप डालनेगे जादा पसंद आए तो एक कप डाल दें यह आप इंटर्पैंट करता है मिक्स कर लेंगे अब और अब इसमें हम डाल देंगी क्रीम अच्छी तना से ठंडा करने के बाद आपमें इसमें क्रीम डालनी है मिक्स कर लेंगे तो यह हो गया अब इसमें हम डाल देंगे कोक्टेल एक टिन मैंने कोक्टेल लिया था जैली डालेंगे थोड़ी सी ग्रीन वाली थोड़ी रड़ वाली मिक्स करेंगे अब हम इसमें डाल लेंगे चमचम वोग्या आप सरवें गोल लेंगे और अबस पर हम दालेंगे जैलिस और गार्णिश करेंगे बदाम और पिस्टे तो त्यार है हमारी दूद दूलारी तो अब इसे हम रखने जा रहे हैं फ्रिज में इसे अच्छी तुना से ठंडा करने के बाद हम इसे सर्फ करेंगे तो अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लग गया तो इस वीडियो के निचे में से कमर्सर के जरूर बताना है तो अगर आपको यह दूद दूलारी की रेसिपी अच्छी लग गया तो मेरी वीडियो को लाइक करें इसे शेयर करें और अगर आप यह रेसिपी ट्राय करके इसकी पिचल में से शेयर करना चाहते है तो इंस्ट्राग्राप पर आप कर सकते है तो यह रा मेरा इंस्ट्रा